एक बार फिर से मेरे Niyojit Teacher News 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं एक बड़ी अपडेट। आपको बता दें कि सबसे बिहार राज्य की ज्वलंत मुद्दा शिक्षकों को बनाया जाएगा अब विशिष्ट शिक्षक, यानी बिना एग्जाम के अब शिक्षक राज्यकर्मी नहीं बनेंगे। और वो अभी प्रधानाध्यापक में इनको प्रधान शिक्षक की पहले से जो नियमावली है उसमें इनको समायोजन नहीं किया जाएगा। एक नया नामकरण किया गया है विशिष्ट शिक्षक, और इसमें 3 बार एग्जाम देने का मौका दिया जाएगा नियोजित शिक्षकों को। जो शिक्षक इसमें पास नहीं करेंगे उनको हटा दिया जाएगा। तो क्या असल में हटा दिया जाएगा और कौन-कौन इस नियमावली का प्रारूप जो ड्राफ्ट आया है उसका समर्थन कर रहे हैं और कौन-कौन से संघ नहीं कर रहे हैं, तमाम बिंदुओं पर इसमें चर्चा करेंगे आज के इस वीडियो में। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। आपको बता दें कि राज्य के लाखों नियोजित शिक्षक यह ड्राफ्ट आने के बाद आपको गुस्से में है, आपको भड़क चुके हैं, एक आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि आपको बता दें कि शिक्षकों की एक मांग थी बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा, लेकिन एवं इस जो ड्राफ्ट वायरल हो रहा है इसमें तमाम शर्तें रखी गई है। जैसे कि आपको 3 चांस दिए जाएंगे एग्जाम के लिए, अगर 3 बार में आप पास नहीं करते हैं तो आपको जॉब से हटा दिया जाएगा। इससे पहले आप जान लें कि नियोजित शिक्षकों को 60 साल का जॉब है, लेकिन फिर इसमें बाध्यता क्यों रखी जा रही है? अगर शिक्षक उस लायक नहीं है तो उनके लिए और गैर शैक्षणिक कार्य में लगाया जा सकते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि शिक्षक इतने भी काबिल नहीं है कि यह 3 बार में इस परीक्षा को पास न करे, क्योंकि टीईटी क्वालिफाइड टीचर हैं, दक्षता पास टीचर हैं, तो आपको बता दें कि निश्चित रूप में पास हो जाएंगे। लेकिन जो शिक्षक अपने गृह जिला, अपने गृह पंचायत को नहीं छोड़ना चाहते हैं, राजकर्मी नहीं बनना चाहते हैं, किसी और ज़िले में नहीं जाना चाहते हैं, तो इसके लिए ऑप्शनल होना चाहिए, न कि एग्ज़ाम नहीं देने पर उनको हटा देना चाहिए। इस तरह की तमाम संघों के द्वारा मांग किया जा रहा है, इसमें संशोधन की मांग की जा रही है। आपको बता दें कि टीईटी शिक्षक संघ के द्वारा अमरदीप डिसूजा, अमित विक्रम, आपको अश्विनी पांडे, तमाम राजू सिंह, तमाम शिक्षक संघों के द्वारा इस ड्राफ्ट का स्वागत किया गया है। लेकिन आप सभी ने देखा होगा कि बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष आनंद कौशल सिंह तथा परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष बंशीधर ब्रजवासी के द्वारा इस ड्राफ्ट वायरल का बाइकॉट किया गया है, क्योंकि शिक्षक नहीं देंगे एग्जाम क्योंकि ऑलरेडी पहले से शिक्षक दक्ष हैं। इस तरह की क्या बातें अपने वीडियो में बंशीधर ब्रजवासी बोल रहे हैं। यह खबर आपको लाइव सिटीज पर भी चला हुआ है, उसमें आप देख सकते हैं कि स्पष्ट शब्दों में कह रहे हैं कि जब दक्ष हैं शिक्षक तो फिर एग्जाम की क्या ज़रूरत है। इन सब सभी बिंदुओं पर मांग किया जा रहा है और इसमें संशोधन की मांग की जा रही है। अगर संशोधन नहीं किया जा रहा है, किसी संघ के मैं अगेंस्ट नहीं बोल रहा हूँ, जो जिस संघ के द्वारा बताया गया है वही मैं बोल रहा हूँ, लेकिन तमाम संघों की एक और आवाज़ है कि अगर इसमें शर्त लगाया गया तो फिर से एक आंदोलन का प्रारूप तैयार किया जाएगा और फिर से एक बड़ा आंदोलन किया जाएगा, क्योंकि आने वाले समय में शिक्षकों को, क्योंकि आने वाले समय में सरकार को भी शिक्षकों की ज़रूरी है, क्योंकि लोकसभा और विधानसभा सर पर है तो शिक्षक भी अपना इसमें बदला ले सकते हैं। इसलिए हर हाल में नियोजित शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा बिना शर्त मिलना चाहिए और नहीं मिलेगा तो इसके लिए एक और बड़ा आंदोलन तमाम संघों के द्वारा करने की चेतावनी दी जा रही है। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने आने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह के शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।